यहाँ मैं आप लोगों के साथ दो ग्राफ्स की फ़ोटोज़ शेयर कर रही हूँ, जिसके माध्यम से ये चीज़ स्पष्ट करने की कोशिश की गई है कि कुछ आत्माएँ, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अनेकों अलग-अलग आत्मिक ग्रुप हैं, हर आत्मा का एक अलग आत्मिक ग्रुप है, जो धरती पर आत्माएँ रोल प्ले करती हैं, एक साथ एक दूसरे के साथ कर्म संबंध बनाती हैं, उन आत्माओं का एक आत्मिक ग्रुप है। और कुछ आत्मिक ग्रुप ऐसे हैं जो इस जीवन वाले खेल में हम पर असर डालते हैं, लेकिन वो दूर से असर डालते हैं। वो हमारे आत्मिक ग्रुप के मेंबर नहीं है, लेकिन फिर भी वो हमारे जीवन पर कम या ज़्यादा असर डालते हैं। इस चीज़ को यहाँ ग्राफ के माध्यम से समझाने की कोशिश की गई है कि किस तरीके से अलग-अलग आत्मिक ग्रुप की आत्माएँ एक दूसरे के साथ प्रतिक्रिया करती हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आत्मा लोक से रिलेटेड जितने भी चित्र हैं वो सभी ग्राफ के रूप में हैं, उन्हें चित्रों के रूप में प्रदर्शित नहीं किया गया है, इसलिए समझने में थोड़े मुश्किल है। लेकिन फिर भी जैसे जैसे ज्ञान आगे बढ़ता जाएगा मैं वो ग्राफ के चित्र आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अब यहाँ पर हम आत्मिक पाठशाला की आत्मिक लाइब्रेरी की बात कर रहे थे। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि वो आत्मिक बुक्स जिनमें हमारे जीवन दर्ज हैं वो किस तरह की हैं। अब इससे आगे बढ़ते हुए कि यहाँ का जो पूरा वातावरण है, यहाँ की स्थिति किस प्रकार की है, ये जो इसे आप लाइब्रेरी कह लीजिए, ये किस तरह का स्थान है, यहाँ पर किस तरीके से आत्माएं सीखती हैं। अब इसी चीज़ को हम उस माध्यम के नज़रिए से समझेंगे। जब आप ध्यान से इसे समझेंगे तो आपको बिल्कुल जैसे इस धरती लोक पे स्कूल होते हैं और टीचर्स होते हैं और बच्चे एक दूसरे के साथ खेलते हैं, वो दृश्य आप लोगों के सामने जीवंत हो जाएंगे। लेकिन इसके बावजूद एक बहुत बड़ा फ़र्क है। बहुत बड़ा फ़र्क ये है कि यहाँ जो धरती पे स्कूल हैं वो इतने खूबसूरत नहीं हैं, जो धरती के टीचर्स हैं वो इतने ममतामयी नहीं हैं, जो धरती का स्कूल है वो ऐसा नहीं है। लेकिन जो ये आत्मा लोक की हमारी आत्मिक पाठशाला है जहाँ सोल तरक्की करती है, तो वो जो स्थान है वो निहायत ही खूबसूरत है। और क्यों? क्योंकि हम उस स्थान को वैसा महसूस करते हैं जिस प्रकार के विचार हम क्रिएट करते हैं। जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आत्मिक बुक्स का जिक्र किया था, लाइफ बुक्स, आपने मैंने उन बुक्स उन बुक्स में जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन का नियम है, हमारे विचार किस तरीके से कार्य करते हैं, इस चीज़ को आत्मालोक में स्पष्ट महसूस किया जा सकता है। जब एक आत्मा थॉट क्रिएट करती है कि उसे, मान लीजिए उदाहरण के तौर पे किसी आत्मा में अहंकार का अवगुण है, वो इसके ऊपर शिक्षा प्राप्त कर रही है कि अब उसे अपने जीवन से अहंकार का अवगुण निकालना है। जब वो एक थॉट क्रिएट करती है कि ये अहंकार की जड़ कहाँ है, मैंने ऐसे कौन से कार्य किए हैं जीवन में जो अहंकार को मेरे पोषित कर गए, गलत और सही के बीच में जब वो कि, कि कहाँ उसने गलती कहाँ हुई उससे अहंकार को मिटाने के लिए अब वो क्या करे, वो इस चीज को समझने के लिए जब अपनी लाइफ बुक्स देखते हैं तो सिर्फ एक थॉट क्रिएट करते हैं कि इससे संबंधित घटना चक्र, तो वो जो क्रिस्टल होते हैं वो एक बार फिर से उसी रिदम में आ जाते हैं और वो घटना चक्र आपके सामने प्रस्तुत होता है जिस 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 घटना चक्र से जड़ बनी आपके अंदर अहंकार की या पोषित हुआ आपके अंदर अहंकार। यहाँ पर जो ओल्ड सोल्स हैं वो जो प्रारंभिक स्तर की आत्माएं हैं उनको, उनका भी साथ देती हैं, उन्हें भी पढ़ाती हैं जब तक उनके शिक्षक उनके लिए नियुक्त नहीं होते। वैसे भी यहाँ पर जो आत्मिक शिक्षक हैं वो बदलते रहते हैं। कुछ आत्माओं ने इस स्थान को लाइब्रेरी कहा है और कुछ ने इस स्थान को जहाँ वो शिक्षा प्राप्त करते हैं मंदिर का नाम दिया है। ये निर्भर करता है कि जो व्यक्ति है, जो आत्मा है, वो किस तरह से उस स्थान को विचार किस तरह से क्रिएट कर रही है, किस रूप में उस स्थान को देखना चाह रही है। ऐसे तो इस स्थान की भी कुछ सीमाएं हैं, लेकिन किसी भी आत्मा ने यहाँ अपने आप को सीमाबद्ध महसूस नहीं किया है, अपने आप को स्वतंत्र महसूस किया है। एक जैसे कोई नियंत्रण ना हो, नियंत्रण रहित हो सब कुछ, ऐसा महसूस किया है। भौतिक जगत के स्कूल ऐसे नहीं होते। भौतिक जगत के स्कूलों में तो बहुत से एक बहुत बहुत टीचर्स का नियंत्रण होता है, एक कायदे कानून में स्कूल चलता है। ऐसा नियंत्रण वहाँ महसूस नहीं किया गया। और ये सिर्फ शिक्षा का स्थान नहीं है, ये मनोरंजन का भी स्थान है। और जब मैं शिक्षा की बात कहती हूँ तो इसे इस दुनियावी स्कूलों से इसकी तुलना बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो शिक्षा है वो आत्मिक स्तर की शिक्षा है, जीवन को सुख, शांति और आनंद से जीने की शिक्षा है। यहाँ पर जो ओल्ड सोल्स हैं उन्हें कुछ नई आत्माओं ने मजाकिया रूप में भी देखा है, जैसे कि कुछ नई आत्माओं को विकसित आत्माएं चिढ़ा रही हैं कि आगे आगे देखना तुम्हारे साथ क्या होता है। ये एक छेड़छाड़ सी है प्यार भरी। यहाँ आत्माएं खेल भी खेलती हैं, जैसे धरती पर बच्चे खेल खेलते हैं, कुछ इसी तरह के खेल। जैसे एक स्थान पर एक माध्यम के लफ्ज़ थे कि हम छोटे बच्चे की तरह एक दूसरे के साथ शरारतें करते हैं, एक दूसरे के साथ लुका छिपी खेलते हैं और हम उनको खुद को ढूंढने में उनकी सहायता करते हैं। ये कितनी एक प्यार भरा गेम है कि हमें आओ और ढूंढ लो। है लुका छिपी का गेम, लेकिन फिर भी इशारे किए जा रहे हैं कि हम यहाँ हैं, हमें आके ढूंढ लो। विकसित आत्माएं, जो नई आत्माएं हैं उनको कहानियां भी सुनाती हैं, जैसे दादा दादी एक समय में बच्चों को कहानियां सुनाया करते थे।
आजकल तो वो स्थान टीवी ने ले लिया है। दादा दादी के गले लगकर जो कहानियाँ सुनने का मज़ा होता था वो तो आजकल समाप्ति हो चुका है। यहाँ पर एक चीज़ और है जो एक विशेष गेम कह लीजिए इसे, कि आत्माएँ एक जैसे हाथ पकड़कर बच्चे वृत्ताकार बनाते हैं, गोलाकार एक बनाते हैं, इस तरीके से एक गेम खेलती हैं जिसमें वो अपनी वैचारिक ऊर्जा का प्रदर्शन करती हैं, जो उनके मन में विचार हैं उसकी ऊर्जा का वो प्रदर्शन करती हैं। और हमेशा जब भी जिस भी माध्यम ने इस स्थिति को एक्सपीरियंस किया है, सबने ये महसूस किया है जब वो इस गोलाकार में एक दूसरे को महसूस करते हैं, वैचारिक शक्ति को महसूस करते हैं, तो वो इस बात को बयां करते हैं कि हमेशा उन्हें ऐसा महसूस होता है कि कोई बहुत उच्च शक्ति है, उनके साथ उनका संबंध है, इस तरह की एक फीलिंग आती है। और ये जो एक वैचारिक लय होती है, वैचारिक ऊर्जा की एक लय समझ लीजिए, ये बहुत प्यारी है, इसमें बहुत ज्यादा समरसता है, बहुत ज्यादा आ, ए, क्या कहेंगे इसे, ये एक दूसरे के साथ मिली हुई है, बहुत ज्यादा समरसता है और बहुत ज्यादा प्यार है। और ऐसा एक सुरीला सा गायन के जैसा वातावरण तैयार होता है। और जिन भी आत्माओं ने इस चीज का एक्सपीरियंस किया है उन्होंने ये कहा है कि यहाँ पर ऐसा लगता है कि ये जो एक विशेष स्थान है जहाँ पर गोलाकार रूप में आत्माएं एक दूसरे के साथ बैठती हैं, वैचारिक ऊर्जा को अपनी प्रदर्शित करती हैं, तो ऐसा लगता है जैसे कि प्रकाश का और रंगों का एक बहुत ही आकर्षक तरीके से ऊर्जा का मिलन हो रहा है और अलगाव हो रहा है और वो एक दूसरे के चारों ओर गोलाकार घूम रही हैं। ये ये एक बहुत ही सुंदर दृश्य है अगर आप इसे समझ पाएं। वैसे तो इन चीज़ों को शब्दों में बयां करना बहुत मुश्किल कार्य है, हो सकता है मैं सही शब्दों का चुनाव ना कर पाती हूँ। साधारण शब्दों में अगर हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो ये एक जैसे एक एक पुराने समय में आग के सामने नृत्य होते थे, जैसे देवता का पूजन हो रहा है, बस कुछ ऐसा ही दृश्य है। गोलाकार आत्माएं एक दूसरे के साथ हैं, अपनी एक वैचारिक ऊर्जा से बहुत सुंदरतम स्थान क्रिएट हो रहा है और शब्द नहीं है लेकिन फिर भी गायन है, फिर भी एक नृत्य जैसा है, फिर भी अलग अलग नहीं, हम एक ही है का एहसास है और एक बहुत खूबसूरत उच्च पावर है जिसके साथ हम कनेक्टेड हैं, इस तरह का एक फीलिंग है। ये अपने आप में एक बहुत ही दिव्य अनुभव है जो ये ये सिर्फ आत्मा लोक का ही एक गेम है, ये आत्मा लोक का ही एक स्थान का महत्व है जहाँ पर हम एक हैं, सारी सोल्स एक हैं और हम सबका कनेक्शन एक बहुत उच्च से है, इस चीज़ को बताया जा रहा है। इस धरती पे रहते हुए इस चीज़ को समझ पाना वैसे तो नामुमकिन जैसा ही है, लेकिन फिर भी मैं अपने टूटे फूटे लफ्ज़ों में कुछ कोशिश कर रही हूँ। और इस सुंदर स्थान पर, इस सुंदर नृत्य गायन के स्थान पर, इस वृत्ताकार में जब आत्माएं किसी भी स्थिति का, किसी धर्म स्थल का, नावों का, पशुओं का, वृक्षों का, समुद्र तटों का, किसी भी भौतिक चीज़ की तरफ जब अपने मन की ऊर्जा को भेजती हैं तो उस स्थान की सुखद अनुभूति ले पाती हैं। इसी चीज़ को मैं अगली वीडियो में भी कंटिन्यू करूंगी। आप सभी पर परमात्मा सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें।
यहाँ मैं।